आज लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जयंती है, लेकिन उनकी जयंती से ठीक एक दिन पहले लखनऊ में सियासी जंग शुरू हो गई है। इस जंग के अखाड़े में एक तरफ खड़े हैं समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav और दूसरी तरफ खड़ी है योगी की पुलिस। अखिलेश जेपी सेंटर जाने पर अड़े हैं तो पुलिस उन्हें रोकने पर। दरअसल लखनऊ में जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल सेंटर में जेपी की जयंती पर समाजवादी पार्टी कार्यक्रम रखना चाहती है, लेकिन जैसे ही खबर लगी कि गोमती नगर में बने जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल सेंटर के गेट को टीन सेट से ढक दिया गया है, तभी आधी रात को ही अखिलेश यादव खुद वहां पहुंच गए, हालात का जायजा लिया और सरकार पर कई आरोप मढ़ दिए। सपा प्रमुख ने एक्स अकाउंट पर धड़ाधड़ पोस्ट कर लिखा, किसी को नमन करने या श्रद्धांजलि देने से रोकना सुस्त भय लोगों की निशानी है। दूसरे पोस्ट में अखिलेश लिखते हैं, ये है भाजपा राज में आज़ादी का दिखावटी अमृतकाल। श्रद्धांजलि ना दे पाए जनता, इसलिए उठा दी गई दीवार। भाजपा ने जो रास्ता बंद किया है वो उनकी बंद सोच का प्रतीक है। रात में तो अखिलेश ने पोस्ट कर योगी सरकार को घेरा ही, सुबह भी लंबा चौड़ा पोस्ट एक्स पर कर दिया और कहा, भाजपाई लोग हो या इनकी सरकार, इनका हर काम नकारात्मक का प्रतीक है। पिछली बार की तरह समाजवादी लोग कहीं जयप्रकाश नारायण जी की जयंती पर उनकी मूर्ति पर माल्यार्पण करने न चले जाएं, इसीलिए उन्हें रोकने के लिए हमारे निजी आवास के पास बैरिकेडिंग कर दी गई है। भाजपा ने पीडीए के रास्ते रोके हैं, भाजपा ने सौहार्द के रास्ते रोके हैं, भाजपा ने अमन चैन के रास्ते रोके हैं, भाजपा ने संविधान के रास्ते रोके हैं, भाजपा ने आरक्षण के रास्ते रोके हैं। भाजपाई हमेशा स्वतंत्रता सेनानियों और स्वतंत्रता आंदोलन के विरोधी रहे हैं। रास्ते रोकना इन्होंने औपनिवेशिक शक्तियों के साथ रहने और दबे चुप्पे उनके साथ देने से सीखा है। अखिलेश ने ये पोस्ट इसलिए किया क्योंकि लखनऊ में उनके आवास के बाहर भारी पुलिस बल तैनात है। साथ ही पुलिसकर्मी बैरिकेडिंग लगाकर पहरा दे रहे हैं ताकि जेपी की जयंती पर सपाई किसी भी तरह का हंगामा ना कर सके और माहौल शांतिपूर्ण बना रहे। फिलहाल लखनऊ में जेपी की जयंती पर और क्या कुछ सियासी घटनाक्रम होता है, इस पर सबकी निगाहें टिकी हैं। हम आपको पल पल की पूरी जानकारी देंगे, इसीलिए बने रहिए हमारे साथ।